गुड मॉर्णिंग बच्चों आज आप लोग निकाल दीजिए मैट की बोग पेज नमबर 36 तो पेज नमबर 36 निकाल दिया आप लोगों ने इसमें क्या दिया हुआ है बच्चों ascending and descending order ascending and descending order तो बच्चों आप लोगो इसीडिया दिख रही है ना 12345 यह नमबर लिखे है ना 12345 अब देखे बच्चों आप लोग one पे गए फिर उससे बड़ी पे गए two पे फिर 2 से बड़ी 3, 3 से बड़ी 4, 4 से बड़ी संख्या 5 तो आप लोग सीडियां चड़ रहे हैं ऐसे करके तो छोटे से बड़ा, तो 1 पे जाएंगे, फिर आप लोग 2 पे जाएंगे फिर 2 से बड़ी 3 पे जाएंगे, 3 से बड़ी 4, 4 के बाद 5 पे जाएंगे तो छोटे से बड़ा क्या होता है ये? Ascending order नीचे से उपर की ओर जा रहे है ना छोटे से बड़े की ओर छोटे से बड़े की ओर जा रहे है 1 पे फिर 2 पे फिर 3 पे फिर 4 पे 4 से बड़ा 5 तो छोटे से बड़े की ओर जा रहे है क्या हो गया बच्छो यह ascending order क्या हो गया बच्छो ascending order अब यह देखिए बच्छो यह गड़ ले ना यह देखिए सीडी चल रही है वन पे फिर टू पे फिर त्री पे फोर पे फिर फाइब पे ऐसे करके जाएगी तो एक छोटे से बड़े की ओर जा रही है ना तो क्या हो गया यह ascending order इधर भी सीडियां बनी होई है वन टू थ्री फोर फाइब अब आप लोग फाइब से फाइब से नीचे उत्रेंगे फाइब फिर फोर फिर थ्री फिर टू फिर वन बड़े से छोटे पे आएएगे आप लोग पहले सबसे बड़ा क्या है फाइब, फाइब से छोटा फोर, फोर से छोटा थ्री, त्री से छोटा टू, फिर वन, आप लोग बड़े से छोटे की ओर आ रहे हैं ना, उपर से नीचे की ओर, तो बड़े से छोटा, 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 इससे भी छोटा है ना, तो बड़े से छोटे की ओर क्या हो अगर हम लोग नीचे से उपर जाते हैं छोटे से बड़े की ओर तो क्या होता है बच्चों असेंडेंग ओर अगर बड़े से छोटे की ओर आते हैं तो क्या होता है इसमें यह देखिए आप लोग को यह दिया हुआ है ना तो पहले से पढ़िए देखिए जीरो वन टू त्री फॉर फाइव सेवन एट नाइन टैन ऐसी इसके आगे तो यह छोटे से बड़े की ओर जा रहे हैं ना जीरो सबसे छोटा होता है फिर वन वन के बाद टू तो छोटे से बड़ा छोटे से बड़ा ऐसे इसमें है ना छोटे से बड़ा देखिए आप लोग जीरो सबसे छोटा फिर उससे बड़ा वन वन से बड़ा टू टू से बड़ा थ्री से बड़ा फोर ऐसे ही यह बड़े की ओर जा रहे हैं तो क्या हो गया बच्चों यह अस अब अच्छो नीचे वाली लाइन देखिए यहां पर सबसे पहले क्या लिखा है 20 तो यह बड़ा हो गया ना 20 फिर उसे चोटा 19 19 से चोटा क्या है 18 18 से चोटा 17 16 15 15 से चोटा 14 14 से चोटा 13 13 से चोटा 12 ऐसे 11 11 से चोटा 10 ऐसे ही बड़े से चोटे पर जा रहे हैं तो क्या हो गया descending order क्या हो गया बच्चो यह descending order छोटे से बड़ा ascending order बड़े से चोटा descending order तो आज हम लोग आज हम लोगोंने क्या पड़ा ascending और descending order तो बच्चो आज हम लोग notebook पर work करेंगे ascending order क्या करेंगे ascending order निकाल दीजिए बच्चो आप लोग अपनी notebook तो बच्चो निकाल दीए आप लोगों ने अपनी notebook और आप notebook पर ये वाला work करना है arrange these numbers in ascending order तो आपको ये number दीए हुए है इनको आपको ascending order में लगाना है तो आपको कितनी डिजिट दी है 1, 2, 3 3 डिजिट दी हुई है ना तो चलिए बच्चो आप हम इनको ascending order में write करेंगे ठीक है तो हम लोग 0 से start करेंगे counting पढ़िया आप लोग भी मेरे साथ साथ 0 1 1 है इसमें डूंडिए चलिए इसे 1 है बच्चो इसमें डूंडिए बच्चो 1 है इसमें नहीं है अब क्या आता है 1 के बाद 2 2 है है ना ये राव तो अब इसको यहां से cut कर देंगे और यहां लिख देंगे 2 अब 2 अब 2 के बाद क्या आता है कामटिंग करिए 0 1 2 2 हो गया ना 3 तो जल्दी से देख लीजिए इसमें 3 है है तो इसको cut करके 3 को यहां लिख लेंगे 3 अब 3 के बाद 4 4 है इसमें नहीं है 5 5 है बच्चों इसमें नहीं है 6 6 है 6 भी नहीं है 7 6 के बाद क्या आता है 7 तो यहां है ना 7 तो 7 को भी cut करके यहां लिख देंगे 7 अब ही हमारी तीनों cut हो गई ना हमने यहां लिख दिया तो यह क्या हो गया ascending order 2 2 से बढ़ा 3 3 से बढ़ा 7 क्या हो गया बच्चों इस छोटे से बढ़ा क्या हो गया ascending order अब बच्चों इसमें 9 5 दिया हुआ है तो आप लोग जल्दी से count करिए 0 है इसमें नहीं है 1 1 हैस में डूड़िये नहीं है ना अब 1 के आगे count करिए 2 2 हैस में नहीं है 3 3 भी नहीं है 4 हैस में देखी जल्दी से 4 5 4 नहीं है ना 4 के बाद क्या आएगा 5 5 हैस में कहा है जल्दी से finger रखिये यह रा तो 5 हम यहां से कट करके 5 कहां लिख देंगे यहां पर 5 5 कट कर दिया 5 के बाद 6 है 6 नहीं है 7 7 है बच्चों नहीं है 8 8 है इसमें जल्दी से finger रखिये 8 तो 8 यहां से कट करके नीचे लिख देंगे बड़ा तो कांट करिए 0 है बच्चों इसमें 0 नहीं है 1 2 है 2 नहीं है 3 4 जो नहीं है बच्चों देखते जाना ठीक है 5 है नहीं है 6 7 7 7 है 8 8 है क्या बच्चों देखना 8 8 है finger रखिये कहां है यह राख तो 8 कट करके यहां लिख देंगे 8 अब आगे पढ़िए 8 के 9 9 है बच्चों यहांपर नहीं है 10 10 है नहीं है 11 11 है नहीं है 12 12 भी नहीं है 13 13 है बच्चों कहां है यह राख कहां है बच्चों यह राख यहां से कट करके 13 नीचे लिख देंगे 13 अब 13 के बाद काउंट करिए 14 14 बच्चों आपको दिख रहा है 14 नहीं है ना 15 15 है बच्चों कहां है फिंगर रखिए जरा फिंगर रखके बताईए कहां है 15 15 यह तो कट हो गए अब इन दोनों बताईए 15 है कहां है बच्चों 15 यह रहा तो इसको कट करके यहां लिख देंगे 15 16 नहीं है 17 नहीं है 18 अब हमारे पास बचा क्या है 18 18 तो 18 कट करके यहां लिख दीजिए अब इसमें भी बच्चों देखे 4 डिजट दी हुई है अब आपको फिर से सुरू से काउंट करना है 0 1 है इसमें बच्चों 1 नहीं है 2 नहीं है 3 4 4 4 है बच्चों इसमें देखी 4 है नहीं है 5 नहीं है 6 6 देखी बच्चों है 6 है क्या फिंगर रखिए कहां है यह है इसे कट कर दीजिए और यहां लिख दीजिए 6 6 6 के बाद 7 7 है नहीं है 8 8 8 8 के बाद 9 9 है क्या बच्चों इसमें देखी 9 है नहीं है क्या है 10 9 के बाद 10 10 10 कट करके यहां लिख देंगे 10 11 है 11 नहीं है 12 12 है क्या बच्चों यह क्या है 2 0 20 यह क्या है 1 2 12 कट कर यह और इसको यहां लिखिए 12 30 नहीं है 40 नहीं है अब बच्चों यह सारी तो कट कर यह हमारे पास बचा क्या 20 20 भी कट करके यहां लिख देंगे क्या हो गया बच्चों यह छोटे से 6 सबसे छोटा फिर 10 फिर उससे बड़ा 12 उससे बड़ा 20 तो इह क्या हो गया? छोटे से बड़ा असेंडेंग ओडर छोटे से बड़ा असेंडेंग ओडर तो बच्चों यह असेंडेंग ओडर आपको अपनी नोट्बुक में करने है ठीक है